इस वीडियो में हम वैसे स्टूडेंट के बारे में बात करने वाले हैं जो bihar iti 2021 का एग्ज़ाम दिए हैं और rank card आने के बाद अपना counselling का इंतज़ार कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आखिर किस प्रकार से bihar iti का counselling होता है। तो जो आज का वीडियो है आप लोग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक ही बात कहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपके पास जाते रहे। तो चलिए हम आपको बता दें कि counselling कैसे होता है। तो देखिए, counselling एक ऑनलाइन प्रोसेस है। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है, ठीक है। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद आपको यूजर आईडी और पासवर्ड बनाना होगा और जब यूजर आईडी और पासवर्ड बन जाएगा तो उसके बाद आपको चॉइस फिलिंग कराना होता है। तो चॉइस फिलिंग में एक साइड आईटीआई कॉलेज का नाम और एक साइड ट्रेड का नाम। तो इसी प्रकार से जो आपका counselling है होता है, यानी एक साइड में आप जितना आईटीआई कॉलेज का नाम दे सकते हैं आप दे दीजिएगा और सिर्फ वही आईटीआई का नाम देना होता है जो आपके डिस्ट्रिक्ट में होगा। और इस साइड में जितना भी आप ट्रेड दे सकते हैं आप लोग दे सकते हैं। तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि आपके डिस्ट्रिक्ट में जितना भी आईटीआई हो सबका नाम दे दें, ताकि आपका कितना भी rank क्यों ना हो आपको सरकारी आईटीआई मिल जाए।